Welcome to Falcon Excel Academy. मैं हूं केवल विजय और मैं आज आपको MS EXCEL 2021 में lecture नंबर 23 पढ़ाने जा रहा हूं। आज हम बात करेंगे review tab में comments के बारे में और protect sheet के बारे में, प्रोटेक्ट वर्कबुक के बारे में, Allow Edit Ranges के बारे में। तो इन कमांड्स को किस तरह से अप्लाई करना है और अपनी शीट पर अप्लाई करके किस तरह से हम इन कमांड को अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं, आज हम इसके बारे में डिटेल से पढ़ने वाले हैं। तो lecture स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह यही कहूँगा कि अगर आज की इस वीडियो से कुछ आप seekh payein, कुछ आप न्यू लर्न कर पाएँ, तो इस वीडियो को LIKE और SHARE ज़रूर कर दीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का lecture. सबसे पहले हम बात करेंगे comments के बारे में कि किसी भी सेल के अंदर आपने कोई comments ऐड करना है तो उसके लिए आपने क्या करना है कि सबसे पहले उस सेल के अंदर आप क्लिक करेंगे जिस सेल में आप comments ऐड करना चाहते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद हमने न्यू comments पे क्लिक करना है तो आपके सामने यहाँ पे comments का बॉक्स ओपन हो जाता है। हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, देखिए comments का बॉक्स ओपन हो रहा है। तो यहाँ पे क्लिक करके अपनी मर्जी से आप comments को ऐड कर सकते हैं। अब उसके बाद मैंने फ़र्ज किया यहाँ पे टाइप कर लिया, जैसे प्लीज़ ऐड न्यू नेम। अब देखिए मैंने यहाँ पे इस सेल के अंदर comments ऐड किया। जैसे comments ऐड किया तो आप देखें कि यहाँ पे एक रेड कलर की आपको यहाँ पे छोटी सी एक आई नज़र आ रही है, एक आपको तकून सी नज़र आ रही है। तो इसका मतलब है इस सेल में comments ऐड हो चुका है। अब उसके बाद हम इस सेल में क्लिक करते हैं तो यहाँ पर भी हम comments ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से आप प्रीवियस पे क्लिक करेंगे तो आप स्टेप बाय स्टेप पीछे वाले comments पे चले जाएंगे। अगर आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो आप step by step next comments पे चले जाते हैं। अगर आप comments को डिलीट करना चाहते हैं तो आपने उस सेल में क्लिक करना है जिस सेल के अंदर comments ऐड किया गया है, और उसके बाद जैसे हम डिलीट पे क्लिक करेंगे तो comments यहाँ से डिलीट भी हो जाएगा। और उसके बाद अगर आप इन तमाम comments को हाइड करना चाहते हैं तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया show all comments and hide all. देखिए जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ से ये शो भी हो जाएगा और यहाँ से हाइड भी हो जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे comments को हाइड एंड शो करवा सकते हैं। और अगर हम कुछ भी यहाँ पे राइट कर रहे हैं, जैसे मैंने यहाँ पे टाइप कर लिया फाल्कन और उसके बाद मैंने यहाँ पे टाइप कर लिया फ़र्ज़ कीजिए कि अली रज़ा, और उसके बाद देखिए हम यहाँ पे अगर हम ऑफ करते हैं तो देखिए आपके पास comments यहाँ पे हाइड हो रहा है, डाटा हाइड नहीं हो रहा। और अगर आप डिलीट करते हैं इसको, जैसे हम डिलीट करते हैं और उसके बाद डिलीट comments पे क्लिक करते हैं तो आपके सिर्फ comments डिलीट होंगे मगर डाटा डिलीट नहीं होगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे comments ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद comments का एक और एडवांस यूज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि बाद में ऐसा होता है कि हम यहाँ पे चाहते हैं कि जो जो आइटम्स या जो जो नेम हमारे पास लिखे हुए हैं तो उनकी पिक्चर साथ में शो हो जाए और हम comments का यूज़ करते हैं उनकी पिक्चर को साथ में शो करवाना चाहते हैं। जैसे फ़र्ज़ कीजिए मैंने यहाँ पे अली टाइप कर लिया, मैंने यहाँ पे ज़ाहिद टाइप किया, मैंने यहाँ पे अनिल टाइप किया।
माजिद टाइप कर लिया, रोहन टाइप कर लिया और उसके बाद मैंने यहाँ पे अमेश टाइप कर लिया। अब उसके बाद हम चाहते हैं कि यहाँ यहाँ पे जहाँ जहाँ अली का नाम है वहाँ पे जो है ना क्या लेंगे, अली की पिक्चर शो हो जाए, फिर जहद की पिक्चर शो हो जाए, अनिल की पिक्चर शो हो जाए। जैसे कसर हम उसके ऊपर लेके आएंगे तो साथ साथ में पिक्चर भी शो होती जाए। तो इसके लिए हमने क्या करना है, सबसे पहले हम उस सेल के अंदर क्लिक करेंगे जिस सेल में उसका नाम लिखा हुआ है और उसकी पिक्चर हम कमेंट्स के ज़रिए यहाँ पे शो करवाना चाहते हैं। तो आपने यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद आपने रिव्यू पे जाना है और रिव्यू पे जाने के बाद हम यहाँ पे कमेंट्स पे क्लिक करेंगे। तो आपके सामने देखिए यहाँ पे कमेंट्स का वही बॉक्स ओपन हुआ है। आपने जो नाम लिखा हुआ है इसको यहाँ से हम डिलीट कर लेते हैं। जैसे मैंने इसको यहाँ से डिलीट किया और किसी भी कॉर्नर पे क्लिक करते हुए आपने इसका, इसको रिसाइज करना है। देखिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, मैंने यहाँ पे क्लिक किया, इसको हम क्लिक करते हुए इसको रिसाइज करते हैं अपनी ज़रूरत के मुताबिक इस तरह से। अब उसके बाद इसके अंदर पिक्चर अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो आपने इसके अंदर राइट क्लिक नहीं करना, इसके अंदर राइट क्लिक नहीं करेंगे, बल्कि जो आउटलाइन आपको नजर आ रही है ग्रीन कलर की, आपने इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करेंगे, फॉर्मेट कमेंट्स पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने फॉर्मेट कमेंट्स का ये बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब उसके बाद आपने कलर एंड लाइंस पे क्लिक करना है। कलर एंड लाइंस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए यहाँ पे फिल कलर का यहाँ पे एक टैब नजर आ रहा है, आप इस पे क्लिक करेंगे, फिल फैक्ट्स पे आप क्लिक करेंगे और उसके बाद आपने पिक्चर पे क्लिक करना है एंड सेलेक्ट पिक्चर पे हम क्लिक करेंगे और उसके बाद आपने वर्क ऑफलाइन कर लेना है। यहाँ पे फ्रॉम फाइल पे क्लिक करके आपने उस जगह चले जाना है जहाँ पे आपके पास पिक्चर्स पड़ी हुई हैं, यानी मैं डेस्कटॉप के ऊपर कुछ पिक्चर्स को यहाँ पे रखा हुआ है, जैसे पासपोर्ट साइज इमेजेस। तो यहाँ से हम एनीवन कोई भी पिक्चर हम सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद इसको इंसर्ट करते हैं और उसके बाद इसको ओके करते हैं एंड ओके क्लिक करते हैं। देखिए ये पिक्चर आपके पास यहाँ पे आ चुकी है। अगर आप कमेंट्स को हम हाइड करते हैं और जैसे कसर इसके ऊपर लेके आएंगे तो देखिए साथ में पिक्चर आपकी शो हो रही है। इस तरह से हम यहाँ पे ज़ाहिद पे क्लिक करते हैं, फिर न्यू कमेंट्स पे क्लिक करते हैं, इसको भी हम इस तरह से अपनी मर्जी से साइज देते हैं और यहाँ पे क्लिक करके आपने इस नाम को डिलीट कर लेना है ऐसे। और उसके बाद फिर आपने इसकी आउटलाइन पे क्लिक करना है। आउटलाइन पे राइट क्लिक करने के बाद आपने फॉर्मेट कमेंट्स पे क्लिक करना है। फिर उसके बाद यहाँ पे कलर लाइंस पे आएंगे और कलर के टैब में फिल फैक्ट्स पे आप क्लिक करेंगे, पिक्चर पे क्लिक करेंगे एंड सेलेक्ट पिक्चर पे आना है। और उसके बाद फिर आपने वहीं पे चले जाना है जहाँ आपके पास पिक्चर्स पड़ी हुई हैं। एनीवन कोई भी पिक्चर सेलेक्ट करें, इंसर्ट करें एंड ओके करें और ओके करें तो आपके पास पिक्चर यहाँ पर भी आ चुकी है। अब जैसे कसर लेके आएंगे तो ये देखिए आपके पास पिक्चर्स यहाँ पे शो हो रही हैं। तो इसमें बेशक आपके पास कोई नाम हो या कोई आइटम भी हो सकता है, जिस तरह हमारे पास कंप्यूटर के कुछ पार्ट्स हैं, यूएसबी है, प्रिंटर है, स्कैनर्स हैं, जैसे उनके नाम लिखे हुए हैं तो जैसे कसर उसके ऊपर लेके जाएं तो वो मॉडल या वो पिक्चर भी हमारे पास शो हो जाए। तो इस तरह से भी हम अपने काम को और डेकोरेट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट कमांड हम पढ़ेंगे इसमें protect sheet के बारे में कि आपने शीट पर पासवर्ड अप्लाई करना है।
तो प्रोटेक्शन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपने उस शीट के ऊपर क्लिक करना है जिस शीट पे आप प्रोटेक्शन अप्लाई करना चाहते हैं। तो उसके बाद हम protect sheet पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे protect sheet का ये बॉक्स ओपन हो जाता है। अब इसके अंदर देखिए आपके पास सिलेक्ट लॉक सेल्स हैं, सिलेक्ट अनलॉक सेल्स हैं, फॉर्मेट सेल है, फॉर्मेट कॉलम्स हैं, बहुत कुछ है। आप किसी एक जगह प्रोटेक्शन अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि आप इन कॉलम को इंसर्ट करने की प्रोटेक्शन अप्लाई कर सकते हैं, आप फॉर्मेट करने की प्रोटेक्शन अप्लाई कर सकते हैं, आप किसी चीज़ को डिलीट करने की प्रोटेक्शन अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने शीट के ऊपर, पूरी शीट के ऊपर हम प्रोटेक्शन अप्लाई करना चाहते हैं कि इसके अंदर कोई एडिटिंग ना हो सके। तो इसके लिए हम यहाँ पे पासवर्ड टाइप करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे टाइप कर लिया 904 और उसके बाद हम इसे ओके करते हैं और फिर यहाँ पे 904 हम टाइप करते हैं और ओके क्लिक करते हैं। तो देखिए आपके पास यहाँ प्रोटेक्शन अप्लाई हो चुकी है। अब इसमें से ना तो कोई शख्स इस तारीख को डिलीट कर सकता है और ना ही यहाँ पे कुछ हम राइट कर सकते हैं। तो इस तरह से पूरी शीट के ऊपर आपकी प्रोटेक्शन अप्लाई हो चुकी है। अगर आप इसको रिमूव करना चाहते हैं तो आपने अनप्रोटेक्ट पे आना है, पासवर्ड था 904 और एंटर पे प्रेस करें, एंटर प्रेस करें और यहाँ पे आप डाटा को हम डिलीट भी कर सकते हैं और कुछ नया डाटा भी यहाँ पे राइट कर सकते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट कमांड में हम बात करेंगे प्रोटेक्ट वर्कबुक के बारे में कि आप वर्कबुक पे प्रोटेक्शन अप्लाई करना चाहते हैं। जैसे मेरे पास यहाँ पे वर्कबुक है तो आप देखें कि इस वर्कबुक के अंदर मैं यहाँ प्लस के साइन पे क्लिक करके नई वर्कबुक भी ऐड कर सकता हूँ, नई शीट भी ऐड कर सकता हूँ। मैं इसी के ऊपर राइट क्लिक करके यहाँ पे इसको इंसर्ट कर सकता हूँ, डिलीट कर सकता हूँ, रीनेम कर सकता हूँ, मूव एंड कॉपी कर सकता हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे ये कोई भी कमांड अप्लाई ना हो, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, आपने प्रोटेक्ट वर्कबुक पे आपने क्लिक करना है, आपके सामने वर्कबुक का ये बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो स्ट्रक्चर की कमांड को आपने यहाँ पे ऑन रखना है और यहाँ पे पासवर्ड अप्लाई करते हैं। जैसे मैंने पासवर्ड अभी अप्लाई किया था 904 और आपने इसे ओके या फिर एंटर प्रेस करना है। 904 टाइप करते हैं एंड ओके क्लिक करते हैं। आप देखिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तब न्यू शीट भी नहीं इंसर्ट हो रही और यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं तो आप देखिए यहाँ पे इंसर्ट, डिलीट, रीनेम, मूव और कॉपी और टैब वगैरह की कोई कमांड आपके पास यहाँ पे एक्टिव नहीं है। अगर आप इसे अनप्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो आपने प्रोटेक्ट वर्कबुक पे दोबारा क्लिक करना है और पासवर्ड टाइप करते हैं 904 एंटर और उसके बाद आप देखेंगे फिर यहाँ पे राइट क्लिक करके तमाम कमांड्स आपके पास एक्टिव हो चुकी हैं और प्लस पे क्लिक करके हम न्यू शीट भी इंसर्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप प्रोटेक्शन अप्लाई कर सकते हैं वर्कबुक के ऊपर। और उसके बाद नेक्स्ट कमांड हम पढ़ने जा रहे हैं इसमें अलाउ एडिट रेंज, कि हमने यहाँ पे ये एक न्यू कमांड है जिसके बारे में अभी हमने पढ़ना है। तो इस कमांड के लिए मैंने यहाँ पे एक न्यू शीट इंसर्ट की हुई है, उसके ऊपर मैंने यहाँ पे डाटा राइट किया हुआ है। जैसे आपको नज़र आ रहा है कि ये रोल नंबर है, नेम है, उसके बाद मैंने कुछ सब्जेक्ट्स लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे कुछ, अ, सब्जेक्ट्स के मैंने यहाँ पे नंबर ऐड कर दिए हैं और बाकी सब्जेक्ट्स के नंबर ऐड करने हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि यहाँ पे बाकी जितना भी डाटा मेरे पास जो पड़ा हुआ है इसके अंदर कहीं पे भी कोई चेंजिंग ना हो और सिर्फ इसी सेल के अंदर डाटा आपका राइट हो। तो इसके लिए हमने क्या करना है, इन तमाम सेल्स को हमने सेलेक्ट करना है जहाँ पे हम डाटा राइट करना चाहते हैं। हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे इस तरह से तमाम सेल को सिलेक्ट कर लेना है। और फिर उसके बाद हम रिव्यू पे आते हैं। रिव्यू पे क्लिक करने के बाद अलाउ एडिट रेंज पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। आपने यहाँ पे क्लिक करना है इसमें न्यू पे, और न्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने रेंज को नेम देना है। जैसे ये वाली हमारे पास में आ रही तो मैंने यहाँ पे दे दिया, और यहाँ पे मैंने केमिस्ट्री लिख दिया और उसके बाद मैंने क्या किया कि यहाँ पे पासवर्ड देना है कि मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे मैं परमिशन देना चाहता हूँ किसी को लिखने की, अपने कंप्यूटर ऑपरेटर को या अपने डाटा एंट्री ऑपरेटर को, कि यहाँ पे वो लिख ले, मगर लिखने से पहले भी वो एक पासवर्ड एंटर करेगा तभी इसको परमिशन मिलेगी लिखने की। तो पासवर्ड हम यहाँ पे 123 हम टाइप करते हैं, एंटर प्रेस कर लें, 123 टाइप करें और उसके बाद आपने इसको ओके कर लेना है। अब उसके बाद फिर आपने क्या करना है, यहाँ पे protect sheet, आपने ये प्रोटेक्शन भी अप्लाई करनी है कि बाकी शीट के ऊपर डाटा आपका ना लिखा जाए, तो आपने protect sheet पे आना है और उसके बाद इन तमाम कमांड्स को आपने यहाँ से एक्टिव कर लेना है कि यहाँ पे ना तो हाइपर लिंक डिलीट हो, ना इंसर्ट हो, ना आपके पास कॉलम इंसर्ट हो, ना डिलीट हो, बाकी कोई भी फिल्टर वगैरह कमांड अप्लाई या रिमूव ना हो। तो यहाँ पर पासवर्ड हम टाइप कर लेते हैं 1 2 3 4 5 6 और एंटर प्रेस करते हैं 1 2 3 4 5 6 और एंटर प्रेस कर लेते हैं। और उसके बाद देखिए अब आपके पास ये प्रोटेक्शन अप्लाई हो चुकी है। अब यहाँ पे कहीं पर भी हम क्लिक करते हैं या डिलीट करते हैं तो ना तो ये डिलीट हो रहा है और ना ही कुछ यहाँ पे ऐड हो रहा है। जब हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, देखिए अब यहाँ पे क्लिक करने से क्या होगा, सिर्फ मैसेज बॉक्स ओपन होता है कि इसमें आप डिलीट नहीं कर सकते, सिर्फ आप इसको रीड कर सकते हैं। मगर जब आप यहाँ पे क्लिक करके कुछ राइट करने की कोशिश करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे अनलॉक रेंज का यहाँ पे एक बॉक्स ओपन होता है कि यहाँ पे आपने पासवर्ड इंटर करके आप इसको यहाँ पे डाटा एंटर कर सकते हैं। तो इसका पासवर्ड जो हमने टाइप किया था अनलॉक रेंज का वो था 1 2 3 और एंटर। अब उसके बाद यहाँ पे हम डाटा राइट कर सकते हैं, ये देखें इस तरह से ये, ये तो इस तरह से आप इस कमांड का यूज़ करके आप मखसूस सेल्स के ऊपर प्रोटेक्शन को अप्लाई कर सकते हैं और उसको इस तरह से आप रिमूव भी कर सकते हैं कि रिमूव करने के लिए आपने क्या करना है, अनप्रोटेक्ट शीट पे आना है, पासवर्ड 1 2 3 और उसके बाद जैसे हम यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 था एंटर प्रेस करेंगे तो अब ये आपकी प्रोटेक्शन यहाँ से रिमूव हो चुकी है। तो ये था मेरा आज का लेक्चर जिसे मैंने आपको review tab के बारे में पढ़ाया। आज हमने कमेंट्स के बारे में बात की, protect sheet के बारे में बात की, प्रोटेक्ट वर्कबुक में बात की और उसके बाद अलाउ एडिट Ranges के बारे में बात की। उम्मीद है आज के इस लेक्चर में बहुत कुछ न्यू सीखने को मिला होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय।